Hello everyone, welcome back to my channel. I am Renu और आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं Counter Current Mechanism. ये जो मैकेनिज्म होता है इसका मतलब होता है Concentration of Urine, यानी कि जो भी आपका हम यूरिन फॉर्मेशन में पढ़ चुके हैं कि जब भी ब्लड फिल्टर होता है कहाँ से, ग्लोमेरुलस से, तो जो फिल्ट्रेट है उससे कई गुना ज़्यादा कंसंट्रेटेड यूरिन पास आउट होता है। एंड ऐसा नहीं है कि उसमें वाटर की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम बात करें यहाँ पर कि कितना पर डे होता है, तो हमने वहाँ पर डिस्कस किया, अगर आप रिकॉल कर पाएँ और आप इसको समझ पाएँ कि पर डे जो फिल्ट्रेशन होता है कहाँ से, ग्लोमेरुलस से जो फिल्ट्रेशन बनता है पर डे, वो कितना होता है, 180 लीटर पर डे फिल्ट्रेट यहाँ से फॉर्म होता है, या इतना ब्लड यहाँ से फिल्टर किया जाता है। अब ये जो फिल्ट्रेशन है उसमें से सिर्फ अगर इतना ये फिल्ट्रेशन होता है तो क्या इतने अमाउंट ऑफ यूरिया पास हम, हम करते हैं, पास आउट करते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये भी हमें मालूम है कि ओनली 1.5 लीटर पर डे यूरिन ही हम पास आउट करते हैं। तो बाकी का क्या हुआ, इतना अमाउंट जो हमने हमारे जो किडनीज हैं उन्होंने फॉर्म किया था, तो वो बाकी का जो भी अमाउंट है वो कहाँ गया, तो वो सारा का सारा रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अब क्योंकि ये रीएब्जॉर्प्शन हो गया तो यहाँ पर जो यूरिन पास हो रहा है वो कंसंट्रेटेड यूरिन होगा, यानी कि उसमें वाटर का अमाउंट बहुत कम होगा। और ये जो कंसंट्रेशन है वो किस तरह से किया जाता है उसी मैकेनिज्म को हम कहते हैं Counter Current Mechanism. एंड दूसरे तरीके से अगर हम कहें तो इसी को कहा जाता है Concentration of Urine. क्लियर? तो I hope कि ये आपको समझ आया होगा। काउंटर करंट का मतलब है Concentration of Urine. यूरिन को किस तरह से कंसंट्रेट किया जाता है कि वो सिर्फ 1.5 लीटर ही हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट किया जाता है, बाकी सारा कुछ एब्जॉर्ब कर लिया जाता है हमारी बॉडी में अगेन। तो ये जो मैकेनिज्म होता है इसको हम किस तरह से समझ सकते हैं, वो जो पूरा मैकेनिज्म है वो अपोजिट करंट फ्लो से होता है। एंड ये काउंटर करंट का मतलब ही क्या होता है, काउंटर करंट यानी फ्लो इन अपोजिट डायरेक्शन। तो अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कहाँ कहाँ होता है, किस तरह से होता है और उससे क्या फायदा होता है, ये अभी हम इसमें देखने वाले हैं कि उसका सिग्निफिकेंस क्या है Counter Current Mechanism का। तो आइए सबसे पहले हम बात करें यहाँ पर कि जो भी मैमल्स होते हैं they have ability to produce a concentrated urine. उनके अंदर एबिलिटी होती है कि वो कंसंट्रेटेड यूरिन को प्रोड्यूस करते हैं। Mammals have ability to produce a concentrated urine. अब ये जो कंसंट्रेटेड यूरिन फॉर्म हो रहा है वो यूरिन कहाँ फॉर्म हो रहा है, नेफ्रॉन के अंदर। अब नेफ्रॉन के अंदर वो जो यूरिन फॉर्म हो रहा है कंसंट्रेटेड यूरिन, उसमें हेल्प कौन कौन करता है? तो उसमें हेल्प करता है देखिए हैनलेज लूप। हैनलेज लूप के बारे में तो हम पढ़ ही चुके हैं कि वो क्या है। तो आप पीसीटी की बात करें तो पीसीटी कंटिन्यू हो जाती है, जैसे यहाँ पर डायग्राम हम नेफ्रॉन का देख रहे हैं, तो पीसीटी ये वाला पार्ट जो है कन्वोल्यूटेड पीसीटी ये कंटिन्यू हो रहा है हैनलेज लूप में। ये क्या वाला पार्ट है? यू पिन जो शेप है, ये वाली जो शेप है, इसको हम क्या कहते हैं? हैनलेज लूप कहते हैं। तो हैनलेज लूप के साथ कंटिन्यूएशन में है पीसीटी एंड पीसीटी और डीसीटी भी हैनलेज लूप के साथ कनेक्टेड होती है और उसके बाद होते हैं कलेक्टिंग डक्ट। तो Henle's loop and vasa recta, vasa recta अब क्या है? तो वासा रेक्टा को समझने के लिए देखिए हमने बताया था कि पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज जो होती हैं, ग्लोमेरुलर जो फिल्ट्रेशन है वो कहाँ से हो रहा है? ग्लोमेरुलस से हो रहा है। ग्लोमेरुलस जो है वहाँ से ही एफरेंट आर्टीरियोल और फिर वो इफरेंट आर्टीरियोल के रूप में जो कैपिलरीज वहाँ से बाहर निकल रही हैं ग्लोमेरुलस से, वो फिर एक क्या बना रही हैं? कैपिलरीज का नेटवर्क बनाती हैं और वो कैपिलरीज का नेटवर्क जो होता है वो आपके पूरे एरिया को कवर कर लेता है। जो भी ये एरिया है, ये जो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज हैं ये इस तरह से पूरे एरिया को कवर कर लेती हैं, यानी कि अराउंड the renal tubule, या आप कह सकते हो कि ये जो ट्यूबुलर पार्ट है इसके चारों तरफ कैपिलरीज का एक नेटवर्क होता है जिसको हम पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज बोलते हैं। एंड पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज का वो पार्ट जो कि हैनलेज लूप के अराउंड होता है, यहाँ से लेके और यहाँ तक हैनलेज लूप के अराउंड पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज का जो पार्ट होता है उसको हम क्या कहते हैं? वासा रेक्टा कहते हैं। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा what is vasa recta. Henle's loop तो हमें मालूम है, U shaped structure of tubular part of nephron. Nephron का ट्यूबुलर पार्ट में वो पार्ट जो कि यू शेप्ड होता है ये उसको हम हैनलेज लूप कहते हैं। एंड हैनलेज लूप के अराउंड पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज का पार्ट जो कि हैनलेज लूप को कवर करता है उसको हम वासा रेक्टा कहते हैं। तो Counter Current Mechanism में Henle's loop plus vasa recta जो होते हैं उनका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे होता है वो इंपॉर्टेंट रोल? देखिए इसके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप ब्लड फ्लो देखिए, जो भी आपका फिल्ट्रेशन है जो एंटर हो रहा है फिल्ट्रेट पीसीटी से हैंडलेज लूप में, उसमें देखिए उस जो हैंडलेज लूप है उसके दो पार्ट होते हैं, एक डिसेंडिंग लिम्ब और एक असेंडिंग लिम्ब। डिसेंडिंग लिम्ब का मतलब जो नीचे जा रहा है, जो उसका लिम्ब, उसको हम कहते हैं डिसेंडिंग लिम्ब, और जो अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है उसको हम कह रहे हैं असेंडिंग लिम्ब। तो असेंडिंग लिम्ब और डिसेंडिंग लिम्ब में अगर हम देखें तो फिल्ट्रेशन का जो फिल्ट्रेट का जो मूवमेंट है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। तो ये क्या कर रहे हैं, ये काउंटर करंट फॉर्म कर रहे हैं। काउंटर करंट जैसा कि मैंने आपको बताया था, काउंटर करंट का मतलब होता है अपोजिट फ्लो, ठीक है। अपोजिट डायरेक्शन, अपोजिट फ्लो जब होता है, अपोजिट डायरेक्शन में जब फ्लो होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट का, तो वो किस किस डायरेक्शन में होता है, कैसे होता है। तो सबसे पहले जो फिल्ट्रेट है वो हैंडलेज लूप की अपोजिट डायरेक्शन में जब जाता है तो वो एक काउंटर करंट शो करता है, ठीक है। हैंडलेज लूप की जो दो डायरेक्शन है, जो लिम्स, दो लिम्स हैं, डिसेंडिंग और असेंडिंग, उनमें उसका जो फ्लो है वो अपोजिट डायरेक्शन में है, तो वो काउंटर करंट शो कर रहा है। अब दूसरा जो काउंटर करंट शो हो रहा है वो वासा रेक्टा के अंदर हो रहा है। तो देखिए जो ये जो मैंने यहाँ सेकंड डायग्राम शो किया आपको, ये वासा रेक्टा और हैंडलेज लूप का कनेक्शन दिखा रहा है। तो यहाँ पर ये जो रेड कलर की स्ट्रक्चर हमने शो की है outer side of Henle's loop, ये जो इनर साइड में है ये तो हैंडलेज लूप है, और ये जो आउटर वाला पार्ट है ये हमने पेरीट्यूबुलर कैपिलरी का वो पार्ट उठाया है जिसको हम वासा रेक्टा कहते हैं। तो ये जो पार्ट है वासा रेक्टा, इसमें देखिए आप, इसकी भी दोनों जो पार्ट हैं, जो नीचे की डायरेक्शन में आ रहा है डिसेंडिंग लिम्ब और जो अपर डायरेक्शन में जा रहा है असेंडिंग लिम्ब, तो इसके जो दोनों पार्ट हैं वहां पर भी ये और ये दोनों पार्ट में आप अपोजिट डायरेक्शन में ब्लड फ्लो देख पा रहे हैं। यानी पेरीट्यूबुलर कैपिलरी है तो नेचुरल है कि इस यहाँ पर क्या होगा, ब्लड फ्लो हो रहा है, और ब्लड का फ्लो अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, डिसेंडिंग लिम्ब में नीचे की तरफ आ रहा है, असेंडिंग लिम्ब में ऊपर की तरफ जा रहा है। तो flow of blood through two limbs of vasa recta, vasa recta के दोनों लिम्स में भी अपोजिट डायरेक्शन में ब्लड फ्लो होता है और वो काउंटर करंट शो करता है, ठीक है। दो पॉइंट्स। थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए, अगर हम इसको डिस्कस करते हैं या इसको डिस्कस करते हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो डायरेक्शन है वो किस तरह से है, descending limb of Henle's loop जो है वो near to ascending limb of vasa recta है, और जो ascending limb of Henle's loop है वो near to descending limb of vasa recta है। तो यहाँ पर भी इन दोनों के बीच में अपोजिट फ्लो है एंड इन दोनों के बीच में भी अपोजिट फ्लो है। तो इस तरह से flow of blood through Henle's loop and vasa recta ये भी काउंटर करंट शो करते हैं, ठीक है। तो ये जो काउंटर करंट यानी अपोजिट फ्लो है तीनों ही जगह पर, ये सब मिलकर यूरिन को कंसंट्रेट करने में हेल्प करते हैं। कैसे कंसंट्रेट करते हैं और कैसे हेल्प करते हैं, तो ये जो काउंटर करंट है ये क्या हेल्प करता है, इसका, इसका इम्पोर्टेंस क्या होती है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या होती है? तो इसकी सिग्निफिकेंस ये होती है कि it maintaining increasing osmolarity towards the medullary interstitium. Medullary interstitium का क्या मतलब है यहाँ पर देखिए, इंटरस्टिशियल सेल्स जो होती हैं, ये अराउंड जो भी आपका नेफ्रॉन है उसके अराउंड जो सेल्स प्रेजेंट होंगी वो इंटरस्टिशियल सेल्स कहलाएँगी। यहाँ पर देखिए ये वाला पार्ट अगर हम देखते हैं तो कॉर्टेक्स का पार्ट है और इस कॉर्टेक्स के नीचे ये वाला जो पूरा पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक ये मेडुलरी पार्ट है जिसके अंदर हैंडलेज लूप प्रेजेंट होता है। तो ये जो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो फ्लूइड है या ये जो सेल्स हैं इनकी जो ऑस्मोलरिटी है वो 300 से लेके उसकी जो ऑस्मोलरिटी है आउटसाइड वो 300 से लेके कितनी होती है, 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है और इसको मेंटेन किया जाता है through this counter current mechanism. ठीक है, 300 कॉर्टेक्स रीजन में होती है एंड इंक्रीज होती जाती है वो 500 आप कह सकते हैं, इसके बाद 600, 700, 900, इस तरह से वो इंक्रीज होती है और 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर तक होती है। तो इनर मेडुला तक पहुँचते पहुँचते 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है और इसको मेंटेन करने के लिए ये Counter Current Mechanism बहुत हेल्प करता है। तो इसकी जो सिग्निफिकेंस हो गई Counter Current Mechanism की वो हो गई it maintain the increasing osmolarity towards the medullary interstitium. Medullary interstitium में ऑस्मोलरिटी को मेंटेन करने के लिए इसका एक बहुत बड़ा रोल होता है। I hope it is clear. अब हम यहाँ पर इनको डिस्कस करेंगे कि किस तरह से ये मेंटेन होता है। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करें, देखिए ये जो मैंने लिया है आपको वासा रेक्टा और हैनलेज लूप दोनों ही यहाँ पर शो किए हैं। तो अगर आप यहाँ चाहें तो इसको हम कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, इसको अगर हम ऐसे कंप्लीट करें तो I hope अभी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, तो ये जो पार्ट है हमारा ये हम शो कर पा रहे हैं एफरेंट आर्टेरियोल, इफरेंट आर्टेरियोल और उसके बाद इसमें ग्लोमेरुलस। अब ये जो फिल्ट्रेट है वो यहाँ से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये पूरा पोर्शन क्या कहला रहा है, दिस पार्ट इज कॉर्टेक्स। ये जो हमने लाइन यहाँ ड्रॉ की है इसके ऊपर वाला पार्ट क्या कहला रहा है, कॉर्टेक्स, और ये जो पार्ट है ये मेडुलरी पार्ट है।
ठीक है, अब यहाँ पर देखें हम, जो ऑस्मोलरिटी है वो 300 से इंक्रीज होके 1200 तक आ रही है। अब यहाँ ये मेंटेन कैसे होगी, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं फिल्ट्रेट की। तो फिल्ट्रेट जो कि हैनलेज लूप से होकर आगे बढ़ रहा है, descending limb of Henle's loop में जब फिल्ट्रेट आगे जाता है तो आप देखें यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि इनकी जो परमिएबिलिटी होती है हैनलेज लूप के दोनों लिम्स की, वो परमिएबिलिटी अलग अलग होती है। अब वो क्या होती है, जो descending limb of Henle's loop है वो सिर्फ वाटर के लिए ही परमिएबल होता है, ये सिर्फ वाटर के लिए ही परमिएबल होता है। तो यहाँ से सिर्फ वाटर जितना भी इसके अंदर प्रेजेंट होगा वो बाहर आ जाएगा। ठीक है, इंटरस्टिशियम में वाटर की क्वांटिटी इंक्रीज हो जाएगी। एंड जैसे जैसे फ्लूइड आगे मूव करेगा, जैसे जैसे फ्लूइड डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा तो वो कंसंट्रेट होता जाएगा, क्योंकि वहां से क्या हो गया है, वाटर बाहर निकल गया है। अब आपको ध्यान क्या रखना है कि ये सिर्फ वाटर के लिए ही परमिएबल होता है, आयंस यहाँ से बाहर नहीं आते हैं, आयंस के लिए ये इम्परमिएबल होता है। इसलिए धीरे धीरे ये कंसंट्रेट होता जाता है, उसकी कंसंट्रेशन हो जाती है 1200 milliosmole per litre. Clear? I hope it is clear. इसके बाद जब ये फिल्ट्रेट अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है, कहाँ पर, ascending limb of Henle's loop, तो एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आप यहाँ पर क्या देखते हैं कि ये जो पार्ट होता है ये सिर्फ वाटर के लिए, वो सिर्फ आयंस के लिए ही परमिएबल होता है। यहाँ से आयंस भर भर के बाहर निकल रहे हैं। ठीक है, आयंस भर भर के कूद कूद के बाहर आ जाते हैं सबके सब, लेकिन वाटर जो होता है वो बाहर नहीं निकलता है। ठीक है, क्या निकल रहा है यहाँ से बाहर, यहाँ से आयंस बाहर निकल रहे हैं। इस तरह से ये फिर आ, क्या हो गया, आयंस जब बाहर निकल गए तो ये डाइल्यूट हो जाएगा। ये डाइल्यूशन पार्ट है, डाइल्यूटिंग जो रीजन है वो कौन सा हो गया, ascending limb of Henle's loop. यहाँ कंसंट्रेटेड हो रहा था ये, यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं तो ये डाइल्यूशन यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। तो फिर से ये इसकी जो ऑस्मोलरिटी है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज होने लगती है, और वो देखिए यहाँ पर अप टू 300 तक हो जाती है। कॉर्टेक्स तक पहुंचते पहुंचते ये फिर उसी लेवल पर आ जाता है जिस लेवल से वो नीचे कंसंट्रेट होने लगा था। ठीक है, तो ये तो बात हो गई किसकी, हैनलेज लूप की।
अब देखिए जो वासा रेक्टा है उसका क्या रोल होता है। वासा रेक्टा की अगर आप बात करें तो vasa recta is freely permeable for ions and water. Vasa recta ions and water के लिए फ्रीली परमिएबल होती है। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं इसका डिसेंडिंग पार्ट वासा रेक्टा। ये क्या है? वासा रेक्टा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो हमने रेड कलर से शो किया है, वासा रेक्टा का डिसेंडिंग लिम्ब जो होता है वहां पर देखिए जो भी आयंस यहाँ से निकले थे ascending limb of Henle's loop से जो आयंस बाहर आए थे वो अब एंटर हो जाते हैं वासा रेक्टा में। क्लियर? तो वासा रेक्टा की अंदर जो ब्लड फ्लो है उसकी ऑस्मोलरिटी 300 से इंक्रीज होते होते वो कहाँ तक आ जाती है, फिर से 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर तक पहुंच जाती है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आयंस उसके अंदर एंटर हो जाते हैं, वो कॉन्सेंट्रेटेड होता चला जाता है और उसके साथ साथ उसकी जो कंसंट्रेशन है वो फिर से इस तरह से इंक्रीज हो जाती है। अब अगेन हम बात करें कि जैसे जैसे ब्लड का फ्लो कहाँ होता है, ascending limb of vasa recta. क्या है ये? Ascending limb of vasa recta. जब यहाँ तक इसमें एंट्री होती है ब्लड की, जो कि कैसा हो गया था अभी, कंसंट्रेटेड हो गया था, वो जैसे जैसे ऊपर जाता है तो यहाँ पर देखिए इस वाले इंटरस्टिशियल पार्ट में वाटर अबंडेंस अमाउंट में प्रेजेंट होता है, क्योंकि वो कहाँ से निकल रहा है, हैनलेज लूप की डिसेंडिंग लिम्ब से वाटर बाहर आ रहा है, वो वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है वासा रेक्टा के असेंडिंग लिम्ब में और इस तरह से फिर से डाइल्यूशन स्टार्ट हो जाता है एंड जो उसकी कंसंट्रेशन है वो अगेन 300 तक पहुंच जाती है, मेंटेन हो जाती है। यानी कि 300 से स्टार्ट हुआ था, 300 तक ही आ जाता है। और अगर हम हैनलेज लूप की बात करते हैं तो वहां पर भी 300 से स्टार्ट होके अगेन 300 तक पहुंच जाता है। तो इस तरह से हम देखें, देखिए यहाँ पर हम इसको डिस्कस कर लेते हैं फिर से एक बार। Descending limb of Henle's loop, Henle's loop का डिसेंडिंग लिम्ब what descending limb जो होता है वो वाटर परमिएबल होता है, तो वाटर जो है वो इजीली बाहर आ जाता है, लेकिन वो आयंस के लिए इम्परमिएबल होता है, इसलिए क्या करता है वो फिल्ट्रेट को कंसंट्रेट कर देता है। ठीक है, वो कंसंट्रेशन इंक्रीज हो गई इतनी 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर तक इंक्रीज हो जाती है। Ascending limb of Henle's loop जो है वाटर इम्परमिएबल होता है, लेकिन वो परमिएबल होता है आयंस के लिए, इसलिए वो हेल्प करता है डाइल्यूशन में। तो यहाँ से डाइल्यूशन स्टार्ट होता है और वो देखिए 300 तक डाइल्यूट हो जाता है। इसके बाद हम बात करें वासा रेक्टा के डिसेंडिंग और असेंडिंग लिम्ब की, तो जो भी ions ascending limb, limb of Henle's loop से बाहर आते हैं वो एंटर हो जाते हैं कहाँ पर, descending limb of vasa recta में एंटर हो जाते हैं। अब NaCl जब यहाँ पर एंटर हो गया है तो क्योंकि आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन इंक्रीज हो गई तो ये जो ब्लड है वो कंसंट्रेट हो जाता है, 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर तक उसकी कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाती है। इसके बाद जब ये असेंडिंग लिम्ब में जाता है तो NaCl is return back, NaCl वापस कहाँ जाता है, इंटरस्टिशियम में आ जाता है। यहाँ पर क्योंकि कंसंट्रेशन ज़्यादा थी तो NaCl वापस से बाहर आने लगता है और इस तरह से उसकी जो इंटरस्टिशियम की कंसंट्रेशन है वो मेंटेन रहती है। ये वाटर एब्जॉर्ब करेगा और यहाँ से NaCl बाहर आ जाएगा। इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि दोनों ही जो लिम्स हैं उनमें Counter Current Mechanism इस कंसंट्रेशन को मेंटेन करने में हेल्प करता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें, ये डायग्राम अगर आप ध्यान से देखते हैं तो आप देखेंगे कि इस अरेंजमेंट में हमने अभी कहाँ तक बात की थी, यहाँ तक बात की थी, हेनलेज लूप तक। अब ये जब हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर एक्ट करता है, ये डिपेंड करता है कि वाटर का अमाउंट कितना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो रीएब्जॉर्प्शन होता है डीसीटी से, वो रीअब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन यहाँ पर हम पढ़ चुके हैं यूरिन फॉर्मेशन में। तो अब जब यूरिन जो आगे पास ऑन होता है वो बहुत डाइल्यूट होता है क्योंकि यहाँ पर कुछ सिक्रीशन भी हो जाता है और उसके साथ साथ जब वो आगे इस कलेक्टिंग डक्ट में पहुँचता है तो फिर यहाँ पर ये कलेक्टिंग डक्ट जो होती है ये वाटर और आयंस के लिए परमिएबल होती है। तो यहाँ पर वाटर जो होता है, क्योंकि एक्सेस अमाउंट में वाटर इसके अंदर प्रेजेंट है, ये डाइल्यूट हो चुका था, यहाँ से वाटर बाहर आने लगता है और साथ में अगर आयंस की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो आयंस भी बाहर आ जाते हैं। Urea, some amount of urea is also comes out from the collecting duct. Collecting duct से यूरिया भी बाहर आता है कुछ अमाउंट में, और वो यूरिया जो भी इंटरस्टिशियल इंटरस्टिशियम सेल्स हैं या इंटरस्टिशियल एरिया है वहाँ की कंसंट्रेशन को मेंटेन करने के लिए यूरिया बाहर आता है। तो इस तरह से ये कलेक्टिंग डक्ट जो होती है यहाँ पर भी कुछ एब्जॉर्प्शन या रीअब्जॉर्प्शन आप कहते हैं वो होता है। तो लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर जो होता है वो D, D, D T C, D C T और कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। इसके साथ ही जो यूरिन फॉर्म होगा वो कंसंट्रेटेड यूरिन होगा। बहुत छोट कम अमाउंट में यूरिया जो होता है वो मेडुलरी इंटरस्टिशियम में पास आउट हो जाता है, या आप कह सकते हैं कि कलेक्टिंग डक्ट से उसको बाहर निकाल दिया जाता है। इस तरह से जो यूरिन प्रोड्यूस होता है वो यूरिन Four times concentrated than the initial filtrate. कितना हो जाएगा वो? फोर टाइम्स कंसंट्रेटेड होगा देन द इनिशियल फिल्ट्रेट। इसीलिए इस पूरे मैकेनिज्म को Concentration of Urine भी कहा जाता है। एंड काउंटर करंट तो हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये जो फ्लो हो रहा है वो अलग-अलग डायरेक्शन में हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शंस में फ्लो कर रहा है, उसकी वजह से ये कंसंट्रेशन जो होती है वो मेंटेन रहती है। और इस तरह से फोर टाइम्स कंसंट्रेटेड यूरिन, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। यूरिया जो है वो कहाँ पर एब्जॉर्ब किया जाता है, तो स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिया कहाँ पास आउट होता है, कलेक्टिंग डक्ट से निकलता है और मेडुलरी इंटरस्टिशियम की कंसंट्रेशन को मेंटेन करता है। Large amount of water reabsorb कर लिया जाता है डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू, और इस तरह से यूरिया को कंसंट्रेट करने में सबसे बड़ा रोल किनका होता है, डीसीटी एंड कलेक्टिंग डक्ट का, ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स हैं ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। अभी हम बात करेंगे, ये अब हम देखते हैं एनसीईआरटी का क्या कहती है। ये डायग्राम आपके एनसीईआरटी से लिया गया है। इसमें वासा रेक्टा और हैंडलेज लूप को अलग-अलग शो किया गया है, सिर्फ डिफरेंस इतना सा है, बाकी सेम चीज़ है। आप यहाँ पर देखें, ये आपको हैंडलेज लूप का डिसेंडिंग लिम्ब, जहाँ पर ये कंसंट्रेशन धीरे-धीरे इंक्रीज हो रही है due to loss of water. यहाँ पर बहुत सारा वाटर भर भर के बाहर निकल रहा है और इस तरह से ये जो इसकी कंसंट्रेशन है फिल्ट्रेट की वो इंक्रीज हो जाती है। कहाँ तक पहुँच जाती है, ट्वेल्व हंड्रेड मिलीऑस्मोल पर लीटर। और इसके बाद ये धीरे-धीरे इसका डाइल्यूशन स्टार्ट हो जाता है, यानी जैसे जैसे अपवर्ड डायरेक्शन में जाता है ये जो असेंडिंग लिम्ब है परमेबल है आयंस के लिए, तो ये यहाँ से बाहर निकल जाता है और इस तरह से ये फिर डाइल्यूट हो जाता है और इसकी डाइल्यूशन इंक्रीज हो जाती है डीसीटी तक पहुँचते पहुँचते, ठीक है। डीसीटी में फिर से वाटर का रीएब्जॉर्प्शन होता है और ये जो कंसंट्रेशन होती है यूरिन की ये मेंटेन रहती है किसके थ्रू, क्योंकि ये जो एब्जॉर्प्शन है वाटर का जो बाहर निकल रहा है ये मेंटेन रहता है कलेक्टिंग डक्ट तक। कलेक्टिंग डक्ट से वाटर रिमूव होता है एंड कुछ अमाउंट में यूरिया भी यहाँ से बाहर आता है, जिससे कि ये जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है इसकी कंसंट्रेशन मेंटेन रहती है। अगर हम यहाँ पर वासा रेक्टा को लेकर चलें, ये वासा रेक्टा का पोर्शन है जो कि यहाँ पर नहीं ड्रॉ किया गया है, अगर हम इसको यहाँ ड्रॉ करते तो ये सेम चीज़ यहाँ पर देखिए आप <clears throat> जो NaCl यहाँ से बाहर निकल रहा था वो इसमें एंटर हो रहा है। अगर हम इसी के अंदर हैंडलेज लूप को ड्रॉ कर लेते हैं तो आप समझ सकते हैं यहाँ से NaCl बाहर निकल रहा था, और वो एब्जॉर्ब हो गया वासा रेक्टा के अंदर। वासा रेक्टा की जो कंसंट्रेशन थी 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर से लेके 1200 तक पहुंच जाती है। उसके बाद जैसे ही वो असेंडिंग लिम्ब में एंटर होता है ब्लड, वहाँ पर फिर जो NaCl है वो फिर से बाहर निकाल दिया जाता है और इस तरह से उसकी कंसंट्रेशन धीरे-धीरे कम हो जाती है और वो पहुंच जाती है वापस अपनी 300 मिलीऑस्मोल पर लीटर तक। आई होप ये जो डायग्राम है ये अब आपको क्लियर हो गया होगा। एनसीईआरटी में यही डायग्राम दिया गया है। तो this is called counter current mechanism. इसको हम Counter Current Mechanism कहते हैं, जो कि Henle's loop and vasa recta दोनों की ही असेंडिंग और डिसेंडिंग लिम्स के साथ कंप्लीट होता है और इस तरह से कंसंट्रेटेड यूरिन का फॉर्मेशन होता है। ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि कंसंट्रेटेड यूरिन जो है वो कितने टाइम्स, 4 टाइम्स कंसंट्रेटेड हो रहा है आपके इनिशियल फिल्ट्रेट से। आई होप ये वीडियो आपको पसंद, पसंद आया होगा और ये बहुत टफ नहीं है, बहुत सीधा सा एक प्रोसेस है जो कि कॉम्प्लिकेटेड दिखता है लेकिन एक्चुअल में है नहीं। अगर आपको ये समझ में आ गया कौन सा लिम्ब किसके लिए परमिएबल है, किसके लिए इम्परमिएबल है, और ये तो हमें पता चल ही गया कि वासा रेक्टा जो है वो फ्रीली परमिएबल है, तो इस तरह से जो काउंटर करंट यानी कि जो अपोजिट डायरेक्शन के फ्लो है उसकी वजह से कंसंट्रेटेड यूरिन का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाता है। तो this is the mechanism for concentration of urine and it is also known as counter current mechanism. I hope, uh, you like this video, so please subscribe and um, share to this video uh, to your friends and your circle. I hope, uh, it is useful for all the NEET aspirants and class 11th students also. So thanks for watching this video.